देखे seatbelts car में भी लगी होती हैं और planes में भी लगी होती हैं अब cars में आगे और फीछे की seats पर जो seatbelts लगी होती हैं वा same ही type की होती हैं लेकिन भाइसा planes में ऐसा नहीं होता है planes में passengers, flight attendant और pilots इन सब की seatbelts अलग अलग तरीके की होती हैं तो अब सवाल आता है कि आखिर ऐसा होता क्यों है बड़ी interesting जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में इसलिए हमारे चैनल को follow और subscribe कर लीजे देखे flight में passengers के लिए 2 point seatbelt, flight attendant के लिए 4 point seatbelt और pilot के लिए 5 point seatbelt का use किया जाता है, देखे seatbelt का main काम होता है कि किसी भी impact की situation में seat पर बैठ हुए बंदे की body को आगे जाने से रोकना, अब क्योंकि passengers की seats के बीच में gap बहुत ही कम होता है, इसलिए passenger सामने वाली seat से थोला support ले लेता है और बहुत आगे move नहीं कर पाता, इसलिए 2 point seatbelt से ही काम चल जात आगे